तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Arpit from LearnoHub, the free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हैं Physics, Chemistry, Maths, Biology for absolutely free at LearnoHub.com। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे हमारा चैप्टर नंबर सेकंड, वो कौन सा है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम। ठीक है, तो उसके हम कुछ क्वेश्चंस वगैरह देखेंगे, कुछ न्यूमेरिकल वगैरह देखेंगे, और मैं फिर से बोलूँगा स्टार्ट होने से पहले ही कि फॉर्मूले को अलग से नोट करते जाइएगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा कौन सा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। देखो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि calculate the number of electrons which will together weigh one gram. ठीक है, तो हमें क्या करना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को क्या करना है, कैलकुलेट करना है, जिसमें जिसका जो वे है वो वन ग्राम होगा। मतलब एक ग्राम क्या होगा, एक ग्राम इलेक्ट्रॉन्स के अंदर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे, हमें ये देखना है। ठीक, उसके बाद calculate the mass and charge of one mole of electron. अब हमें पूरे एक मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का चार्ज और हमें मास निकालना है। ठीक है, हम निकालते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। ठीक है, पहला पार्ट देखते हैं हमारा कि क्या बोल रहा है। सबसे पहले तो तुम्हें पता होना चाहिए कि एक इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है, हम कह रहे थे कौन सा देख रहे हैं, पहला पार्ट देख रहे हैं। एक इलेक्ट्रॉन का जो मास है वो कितना होता है, nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी। यही होता है। क्या होता है, वन एक इलेक्ट्रॉन का जो मास है वो कितना होता है, nine point one into ten की पावर थर्टी वन के जी। तो ठीक है, लेकिन हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है ग्राम में, हमसे पूछा है ग्राम में, तो हम क्या कर सकते हैं, केजी को हम कन्वर्ट करेंगे ग्राम में, तो क्या हो जाएगा, हमें पता है कि वन के जी इज इक्वल टू होता है टेन की पावर थ्री ग्राम। ठीक, तो बस केजी की जगह पुट करो तो क्या होगा, वन इलेक्ट्रॉन का जो मास है वो कितना आएगा, nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन और थ्री कितना हो जाएगा, माइनस में जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी एट ग्राम। मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन का जो मास है ग्राम के टर्म में वो कितना है, nine point one into ten की पावर माइनस ट्वेंटी एट ग्राम। ठीक है, तो हमसे क्या पूछा है, एक ग्राम का, समझे, इलेक्ट एक ग्राम इलेक्ट्रॉन में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब आ, मास में, ठीक है, एक ग्राम मास में, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, हमें ये बताना है। तो ठीक है, हम क्या करेंगे अब, ये तो हो गया तुम्हारे एक इलेक्ट्रॉन्स में इतने थे, ठीक है, तो वन ग्राम में कितने होंगे, मैं कहता हूँ वन ग्राम में मान लो उसमें कितने हैं, एक्स हैं। ठीक है, तो हम एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। एक्स की वैल्यू क्या जाएगी तुम्हारी, एक्स की वैल्यू आएगी x is equal to one upon nine point one into ten की पावर माइनस ट्वेंटी एट।
ऐसे ही आएगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकालोगे तो ये यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा, है ना, यही आएगा तुम्हारा x is equal to nine point one into ten की पावर माइनस ट्वेंटी एट। जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, x is equal to one point zero nine eight into ten की पावर ट्वेंटी सेवन इलेक्ट्रॉन्स। मतलब, मतलब क्या हुआ इसका कि एक ग्राम, ठीक है, वन ग्राम में कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, one point zero nine eight into ten to power twenty seven, ठीक है, तो इतने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। चलो पार्ट वन हमारा हो गया। आंसर क्या है हमारा, आंसर आया हमारा one point zero nine eight into ten की पावर ट्वेंटी सेवन इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, है ना। चलो ये समझ गए हम। अब इसका हम देखते हैं सेकंड पार्ट। देखो देखो अब हमसे पूछा है calculate the mass and charge of one mole, one mole of electron. तो सबसे पहले हमें समझना होगा किसी भी चीज़ के वन मोल के अंदर कितने स्पीसीज होती हैं। स्पीसीज मतलब आयंस, इलेक्ट्रॉन्स या मॉलिक्यूल्स की बात जब भी चले। या अगर मैं तुमसे पूछूं कि ऑक्सीजन के एक मोल ऑफ ऑक्सीजन में, ऑक्सीजन के जो है अपना एक मोल की बात करें तो उसमें कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे, तो हम हमेशा बोलते हैं कि वो जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो एवोगैड्रो नंबर के इक्वल होंगे, है ना। तो ये क्या होता, क्या होगा इसमें कि वन मोल ऑफ हम इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं तो इसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, one point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इलेक्ट्रॉन्स, यही होंगे, ठीक है। चलो इतने इलेक्ट्रॉन्स इसके अंदर प्रेजेंट होंगे, तो वन मोल्स में इतने हैं। लेकिन हमें पता है कि mass of, mass of electron, mass of electron कितना होता है भाई, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, हमने अभी देखा था nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी, हमने कन्वर्ट करा था, वो बात अलग है अभी ग्राम में। तो अब ये बताओ, तो अब ये बताओ तुम, जब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इतना है, ठीक है, और हमें वन मोल की बात करनी है तो one mole, one mole of electron कितना होगा भाई, ठीक है। ये तो एक इलेक्ट्रॉन का बात था ना, ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन की बात चल रही थी ना इधर, एक इलेक्ट्रॉन का मास इतना था, तो वन मोल का कितना होगा, सिंपल सी बात है, तुम समझ गए, zero point two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इंटू, ठीक है, इसका mass nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन के जी, यही कुछ होगा। इतना तो समझ गए ना कि देखो मैंने क्या बोला, एक इलेक्ट्रॉन का मास इतना है, ठीक है, तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का मास कितना होगा, वो इतना होगा। चलो ठीक है, अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा फाइव पॉइंट फोर एट, ठीक है, इंटू, अब देखो ये माइनस थर्टी वन और ये ट्वेंटी थ्री, इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ये ऑलमोस्ट आएगा टेन की पावर माइनस सेवन के जी, है ना। तो ये तुम्हारा, ये क्या हो गया तुम्हारा mass of one mole of electron, इतना समझ गए। चलो ठीक है, इसके बाद है तुम्हारा charge of one mole of electron. अब तुम्हें चार्ज निकालना है वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का, हम वैसे ही निकालेंगे जैसे हमने मास निकाला था। आप इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है ये तुम्हें सबसे पहले तो तुम्हें बस तुम्हें वैल्यूज़ पता होना चाहिए, बाकी पूरा कर लोगे तुम, हमें पता है अब, क्योंकि अपन ने पिछला चैप्टर भी पढ़ा है ना। चलो ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखो charge, charge on one electron, Charge on one electron, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है, वो, वो कितना होता है तुम्हारा 1.602 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, यही होता है। अब उनने तुमसे पूछा क्या है, 1 मोल का, ठीक है, तो 1 मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होगा भाई, charge on 1 mole of electron, ऐसे लिख लेना, ठीक है। देखो लिख देता हूँ, क्या लिखेंगे हम, charge on 1 mole of electron, ठीक है। तो कितना होगा वो तुम्हारा, फिर से वही करोगे तुम, कितना आएगा 1.602 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन इंटू वही six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, इतने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम, nine point six five into ten की पावर फोर कूलम, ठीक है, टेन की पावर फोर कूलम। तो भाई तुम्हारे आंसर सारे के सारे आ चुके हैं, ठीक है। सुनो, मास कितना आया तुम्हारा 1 मोल का, वो आया तुम्हारा five point four eight into ten की पावर माइनस सेवन के जी पहला, और दूसरा चार्ज कितना आया तुम्हारा, चार्ज आया तुम्हारा nine point six five into ten की पावर फोर कूलम। समझ गए, यूनिट्स पर ध्यान देना है ना। चलो ठीक है, ये वाला क्वेश्चन हो गया, समझ गए होगे, काफ़ी अच्छे से समझ गए होगे, सिर्फ वैल्यूज़ का खेल था और मोल्स तो हमें पहले से हम पढ़े पढ़ के आए हैं, है ना। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि calculate the total number of electron present in 1 mole of methane. अब क्या हो गया है, तो हमें 1 मोल ऑफ मीथेन के अंदर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हमें वो निकालना है, ठीक है। चलो फिर सेकंड पार्ट क्या हमारा, find the total number and total mass of neutrons की बात हो रही है, ऊपर इलेक्ट्रॉन नीचे न्यूट्रॉन की बात हो रही है। इन सेवन एम जी, तो पहले हम क्या करेंगे, यूनिट पे पहले ही मार्क लगा लेंगे, क्या है ये एम जी है, और तुम्हें दिया है क्या, सी फोर्टीन दिया है तुम्हें। सी फोर्टीन का मतलब क्या है तुम्हारा, कि मतलब कार्बन का यहाँ पर मास कितना है 14, समझ गए, 14 ग्राम इसका मास है। अब assume that the mass of neutron कितना दिया है तुम्हें, एज्यूम का ये तो तुम्हें पता होना चाहिए ना, तुम्हें गिवन दिया है, चलो ठीक है। उसके बाद तुम्हारा थर्ड है find the total number and the total mass of proton, सब आ गए तुम्हारे, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन आ गए ना, in 34 M G of ammonia at S T P, ठीक है। Will the answer change if the temperature and pressure are change. चलो ठीक है, तो हम सबसे पहले फर्स्ट वाला सॉल्व करते हैं, फर्स्ट वाला, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या दिया है, 1 मोल ऑफ मीथेन में हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं। तो हमें पता है कि एक, ठीक है, एक गैस के अंदर गैस, और यहाँ पे कौन सा है तुम्हारा 1, मतलब, अ, 1 मोल ऑफ गैस, ठीक है। यहाँ पे गैस कौन सी है तुम्हारी, मीथेन गैस, सी एच फोर के अंदर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रहेंगे या एटम रहेंगे या मॉलिक्यूल रहेंगे, वो कितने रहेंगे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। यहाँ पर किसकी बात हो रही है, स्पीसीज क्या है तुम्हारा, इलेक्ट्रॉन्स।
इलेक्ट्रॉन्स की इस बात हो रही है ना, ठीक। तो भैया वन मोल ऑफ क्या, one mole of methane gas के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट रहेंगे, इतने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट रहेंगे। अब देखो चलो बात करते हैं, हम बात करते हैं किसकी, मीथेन की। अब बताओ मीथेन जो है वो कितने इलेक्ट्रॉन से मिलके बना होगा, वो कितने इलेक्ट्रॉन से मिलके बना होगा, कार्बन के पास कितने इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन मतलब उसका किसकी बात हो रही है, एटॉमिक नंबर की। देखो तो होगा सिक्स प्लस हाइड्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन होता है, और यहाँ पर कितने प्रेजेंट है, तो फोर इंटू वन, तो कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे तुम्हारे टेन, ठीक है, टेन। तो देखो भाई अभी हम बात कर रहे थे वन मोल ऑफ गैस के अंदर इतने होते हैं, अब मीथेन के अंदर तो ऑलरेडी दस हैं, तो ठीक है, तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे टोटल, वो हो जाएंगे ten into six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, इतने हो जाएंगे, ठीक है। सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो देखो क्या आया हमारा, the total number of electron कितने आए हमारे, आए six point zero two two into ten की power twenty four electron in one mole of methane. तो एक मोल ऑफ मीथेन में इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं। हमने करा क्या, पहले तो हमें नॉर्मल पता था, ठीक है, हमें पता था कि एक गैस है, कोई भी गैस हो उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इतने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक। और हमें ये भी पता है कि मीथेन कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बना है, दस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बना है। तो एक बात बताओ, जब एक मोल गैस में इतने थे, ठीक है, तो जब जो जो भी चीज़ है, जो भी गैस है वो दस मोल दस इलेक्ट्रॉन से बनी है, तो उसके अंदर कितने होंगे, वो होंगे ten into six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ये आ जाएगा तुम्हारा आंसर। इसको हम इधर लिख लेते हैं, फिर सॉल्व करते हैं दूसरे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन्स, समझ गए। चलो हम नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं हमारा। देखो हमारा नेक्स्ट पार्ट क्या रहा है, फाइंड द टोटल नंबर, ठीक है। सबसे पहले हम नंबर की बात करते हैं, and the total mass of neutron in seven M G of fourteen carbon C fourteen, मतलब सी फोर्टीन बोल सकते हैं उसको। देखो तो भाई हमसे बोला गया है कि मास ऑफ न्यूट्रॉन दिया हुआ है हमें, ठीक है। तो हम सबसे पहले नंबर्स की बात कर रहे हैं, मास अब हम देखते हैं अभी, ठीक है। तो सबसे पहले सेकंड का हम ए पार्ट देख रहे हैं, ठीक है, ए पार्ट देख रहे हैं हम। तो देखो तुमसे पूछा है calculate the number of neutron, number of neutron तुम्हें निकालने हैं। तो एक बात बताओ, ठीक है, सबसे पहले ये देखो फोर्टीन कार्बन है, फोर्टीन कार्बन है, ठीक है, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, सिक्स, एटॉमिक नंबर होता है इसका सिक्स, ठीक है। तो इसके अंदर न्यूट्रॉन कितने प्रेजेंट होंगे, तो हम क्या कर सकते हैं, mass minus atomic number, atomic number कर सकते हैं हम। ऐसे ही निकालोगे तुम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, ऐसे निकालोगे तो एन इज इक्वल टू तुम्हारा आएगा कितना, फोर्टीन माइनस सिक्स, तो कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा तुम्हारा एट।
ठीक है, तो कार्बन के अंदर ही एट इलेक्ट्रॉन्स हैं, एट न्यूट्रॉन्स हैं तुम्हारे, ठीक, एट न्यूट्रॉन्स उसके अंदर हैं। अब उनने पूछा कि सेवन मिलीग्राम में कितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट होंगे, तो सबसे पहले अब हमें मास पे जाना पड़ेगा, ठीक है, तो अब हमें मास पे जाना पड़ेगा, तो देखो सेकंड का बी पार्ट बिना इसके ये नहीं निकलेगा ना, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि भाई बात कर रहा है वो सेवन मिलीग्राम की, हमें पता है कि सी फोर्टीन का जो मास है वो कितना है, फोर्टीन ग्राम, फोर्टीन ग्राम, यही जो ऊपर लिखा रहता है वो मास ही होता है ना, ठीक, ये है तुम्हारा फोर्टीन ग्राम। अब हमें चाहिए एम जी में, तो हम इसको कन्वर्ट करेंगे, तो कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा, फोर्टीन इंटू टेन की पावर थ्री ग्राम मिलीग्राम, ऐसे ही कन्वर्ट होगा, ठीक। अब उनने क्या बोला है, देखो अब उनने बोला क्या है, ये है फोर्टीन इंटू टेन की पावर थ्री मिलीग्राम, ठीक। हम क्या बोलते हैं, इतने ग्राम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे, फिर से वही बात आ गई, कितने होंगे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, इतने क्या होंगे प्रेजेंट होंगे तुम्हारे न्यूट्रॉन प्रेजेंट होंगे, ठीक। अब उसके बाद उनने बोला है कि सेवन मिलीग्राम में कितने होंगे, तो हम भी यही पूछते हैं कि सेवन मिलीग्राम में एक्स होंगे, हमने भी यही पूछा कि एक्स होंगे भाई। अब उनने बोला एक्स क्या है, तो हमने एक्स की वैल्यू उनको निकाल के बताई, एक्स इज इक्वल टू कितना होता है तुम्हारा seven into six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री अपॉन ये कितना है तुम्हारा फोर्टीन इंटू टेन की पावर थ्री। हमने ऐसे उनको निकाल के बताया, तो एक्स की वैल्यू क्या आई तुम्हारी, एक्स इज इक्वल टू, ये देखो ये तो गया टू, फिर इसको करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा three point zero one one into ten की पावर ट्वेंटी, इतना ही आएगा, ठीक, three point zero one one into ten की पावर ट्वेंटी इतना आएगा। मतलब क्या हुआ कि सेवन मिलीग्राम के अंदर कितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट हैं, इतने न्यूट्रॉन प्रेजेंट हैं, इतना समझ गए ना, कितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, इतने न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, मतलब उनका मास कितना है, उनका मास ये है, इतना समझ गए ना तुम। देखो हमने क्या पूछा था, द मास ऑफ न्यूट्रॉन, तो मास ऑफ न्यूट्रॉन ये है, समझ गए ये। चलो अब हम क्या करते हैं, अब हमें निकालना क्या है, हमें न्यूट्रॉन निकालने हैं, कितने न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे, इतने कितने में थे, सेवन एम जी में थे। अब हमारे क्या आ गया, हमारे नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट आ गए हैं, ठीक है। मतलब हमने निकाला क्या है, देखो हमें क्या दिया था, हमें द टोटल नंबर हमें निकालने थे किसके, न्यूट्रॉन के, ठीक। The total mass of neutron in seven M G हमें ये बचा हुआ है, ठीक है। तो एक बात बताओ, सेवन एम जी के अंदर कितने न्यूट्रॉन है, इतने न्यूट्रॉन है, three point zero one one into ten की पावर ट्वेंटी वन ट्वेंटी, ठीक है, इतने हमारे पास न्यूट्रॉन हैं। अब इनका मास कितना होगा, तो हमें वो निकालना है। तो सबसे पहले ये देखो तुम कि भाई इनका मास कितना होगा, ठीक है। तो चलो सबसे पहले ये बताओ कि क्या इस मॉलिक्यूल के पास खुद के न्यूट्रॉन प्रेजेंट हैं, जैसे कि हमने मीथेन का देखा था अभी कि मीथेन के वन मोल के अंदर six point zero two two into ten to power twenty three थे मॉलिक्यूल प्रेजेंट थे, लेकिन मीथेन मॉलिक्यूल के पास भी तो कुछ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट थे, है ना। फिर हमने क्या किया था, उसका मल्टीप्लाई किया था, तो वैसे ही करना है हमें। देखो अब क्या है कि ये तुम्हारे पास कार्बन दिया है, ऊपर क्या लिखता है तुम्हारा मास, और नीचे क्या होता है नंबर। तो हमें पता है अगर हम मास, मास को माइनस कर दें, किससे, एटॉमिक नंबर से, एटॉमिक नंबर से, तो हमारे क्या आएगा, तो हमारा आ जाएंगे कितने हमारे पास न्यूट्रॉन प्रेजेंट हैं, आ जाएगा, ठीक है। तो मास कितना है इसका 14 माइनस एटॉमिक नंबर कितना है इसका 6, कितना आएगा इसका आंसर, देखो 8। तो 8 न्यूट्रॉन इसके पास प्रेजेंट है, इतना समझ गए हम, ठीक है। तो अब ये बताओ कि हमें क्या निकालना है, मास निकालना है। तो एक, एक न्यूट्रॉन का मास कितना होता है ज़रा ये बताओ, ठीक है। हमें वो पता है कि वो तो गिवन है तुम्हें, तो तुम उसको देख के बताओगे, ठीक है। नॉर्मली भी तुम्हें पता होना चाहिए, देखो कितना है, one point six seven five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन होता है, ये होता है, ये नॉर्मली भी तुम्हें पता होना चाहिए। अब मैं तुमसे इलेक्ट्रॉन का पूछूँ तो हमने अभी भी यूज़ करा होगा, ठीक है। चलो इतना समझ गया हो। तो अब ये बताओ इतने नंबर ऑफ न्यूट्रॉन तुम्हारे पास हैं, तुम्हें उनके मास चाहिए तो क्या करोगे, देखो तुम क्या करोगे ऐसे कि three point zero one one into ten की पावर ट्वेंटी इतने न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, plus into into one point six seven five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, ये करोगे तुम, ठीक है। ये क्या है, केजी में है तुम्हारा। और, और हम किसकी बात कर रहे हैं, कार्बन 14 की बात कर रहे हैं, तो उसके पास कितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, एट, एट न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, ठीक है। जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, fourteen C six is equal to four point zero three three into ten की पावर माइनस सिक्स के जी। समझ गए, इतना समझ गए तुम, ठीक है। हमने इंटू एट क्यों किया और हमने ये क्यों किया, तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा क्वेश्चन। देखो हमारे टोटल न्यूट्रॉन इतने थे, हमें मास ऑफ न्यूट्रॉन चाहिए सेवन एम जी के अंदर इतने थे, है ना, सेवन एम जी के अंदर इतने थे। अब हमें मास चाहिए किसका, इन सेवन एम जी के अंदर जितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, मतलब इतने, है ना। तो देखो चलो ये तो हमने लिख लिया। अब भाई हमें ये भी पता है कि ये जो मॉलिक्यूल है, ये जो एटम है, इसके अंदर भी तो न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, उसके अंदर भी तो न्यूट्रॉन प्रेजेंट है, तो कितने आए, एट आए, ठीक है। एट न्यूट्रॉन उसके अंदर ऑलरेडी प्रेजेंट है, इतना हम समझ गए। अब उसके बाद तो न्यूट्रॉन का मास कितना होता है, one point six seven five into ten to the power minus twenty seven K G, ठीक है, यूनिट नहीं भूलना, के जी, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तुम तो तुम अगर तुम्हें किसके लिए चाहिए, सी फोर्टीन के लिए चाहिए ना, ठीक है। जब उसको तुम सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, ये टोटल नंबर इंटू न्यूट्रॉन का मास और इस, उसके पास जितने न्यूट्रॉन प्रेजेंट थे वो, जब सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, four point zero three three into ten to the power minus six K G.
समझ गए इतना? ठीक है, चलो अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हमारा। देखो अब तुम्हें निकालना क्या है, तुम्हें निकालना है थर्ड वाला, क्या कह रहा है, find the total number of proton. ठीक, और कितने एम जी में, thirty four M G of ammonia के अंदर तुम्हें प्रोटॉन निकालने हैं। तो ठीक है, हम निकालते हैं। और दूसरा पार्ट बोल रहा था टोटल मास ऑफ प्रोटॉन, तो मास ऑफ प्रोटॉन भी निकालने हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं, चलो देखो एक अमोनिया का मॉलिक्यूल के अंदर कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन प्रेजेंट होंगे, हमें पता है six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री होंगे। ठीक है, इतने होंगे। अब ये बताओ एटॉमिक मास ऑफ अमोनिया कितना होता है, ये देखते हैं हम। एटॉमिक मास नाइट्रोजन का कितना होता है फोर्टीन प्लस हाइड्रोजन का कितना होता है थ्री। थ्री कैसे होगा, क्योंकि तीन मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन का होता है वन, तो थ्री इंटू वन थ्री, तो ये हो जाएगा तुम्हारा सेवनटीन ग्राम। सेवनटीन ग्राम अमोनिया के अंदर कितना होगा, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री प्रोटॉन प्रेजेंट होंगे। अब तुमसे पूछा है thirty four milligram, thirty four milligram और ये है ग्राम, तो कन्वर्ट किसका करना पड़ेगा, इसको करेंगे हम कि सेवनटीन इंटू टेन की पावर थ्री मिलीग्राम के अंदर है six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ठीक है, तो ये बताओ थर्टी फोर मिलीग्राम के अंदर कितना होगा भाई। ठीक, तो मैं एक तो सीधे सीधे दिख रहा है कि इसका डबल कर दोगे तो आ जाएगा। ठीक, तो हमने बोल दिया कि एक्स होते हैं, तो तुम वैसे भी कर सकते हो, हमने मगर ऐसे निकालेंगे हम कि एक्स होता है, तो उनने बोला कि एक्स की वैल्यू क्या है, तो उनने बोला, हमने बोला एक्स इज इक्वल टू होता है six point zero two two into ten की power twenty three into thirty four upon, ठीक, यहाँ ये नीचे जाएगा तो सेवनटीन इंटू टेन की पावर थ्री है ना। देखो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ये ये आएगा तुम्हारा, देखो डबल करना था ना तो हो गया double, twelve point zero two two into ten की पावर ये थ्री से ट्वेंटी थ्री कट गया तो ट्वेंटी आ गया। एक्स इज इक्वल टू क्या आया तुम्हारा twelve point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी। इतना समझ गए ना अपन, इतना समझ गए हम कि भाई इतने प्रोटॉन प्रेजेंट होंगे। ठीक, चलो ये एक बात तो हो गई, लेकिन हमें ये भी पता है कि भाई एक अमोनिया का अगर मॉलिक्यूल है, एक अगर अमोनिया का मॉलिक्यूल है उसके अंदर भी तो कुछ प्रोटॉन होंगे। ठीक है, तो कितने प्रोटॉन होंगे यहीं पे देखते हैं हम कि ये है तुम्हारा अमोनिया, ये है तुम्हारा अमोनिया। अमोनिया के अंदर नाइट्रोजन है और हाइड्रोजन है। नाइट्रोजन के अंदर कितने प्रोटॉन प्रेजेंट होंगे ज़रा बताओ, सेवन प्रेजेंट होंगे प्लस, और हाइड्रोजन कितने होंगे, हाइड्रोजन भी तीन होंगे, उसके पास भी एक प्रोटॉन, तो कितना होगा, ये हो जाएगा टेन। मतलब जितना एटॉमिक नंबर उतना तो उसका प्रोटॉन हो जाएगा, है ना, ये हो जाएगा टेन। तो भाई हमने निकाला कि अमोनिया, एक अमोनिया के अंदर इतने प्रोटॉन थे, उसके पास ऑलरेडी कुछ प्रोटॉन हैं। ठीक है, तो क्या आएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा total, total proton, protons in ammonia molecule, ammonia molecule वो भी, ठीक, हैविंग having mass of 34 gram, 34 milligram. मतलब मैं तुमसे बोलूँ कि 34 मिलीग्राम ऑफ अमोनिया के अंदर टोटल प्रोटॉन कितने होंगे, तो वो होंगे ten into twelve point two two zero two two into ten की पावर ट्वेंटी। इसको सिंप्लीफाई करके लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा, ये हो जाएगा one point two zero two two, ठीक है, टू टू, ये डबल हो गया था ना, तो ये फोर फोर है भाई, है ना, यहाँ पे आएगा ट्वेल्व पॉइंट जीरो फोर फोर, ठीक, फोर फोर इंटू टेन की पावर ट्वेंटी टू। समझ गए इतना, ठीक, इतना समझ गए। तो कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन है तुम्हारे पास, इतने नंबर ऑफ प्रोटॉन है, इतने नंबर ऑफ टोटल प्रोटॉन है इसके पास। चलो ये वाला तो हो गया हमारा। अब देखते हैं हम सेकंड पार्ट देखो, ठीक है। सेकंड पार्ट क्या कह रहा है कि the total mass of proton, total mass of proton, ठीक है, इनने लिख दिया टोटल मास ऑफ प्रोटॉन, तो हम लिखेंगे कि टोटल मास क्या है, टोटल प्रोटॉन कितने हैं तुम्हारे पास, one point two zero two four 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 into ten की पावर ट्वेंटी टू, इतने प्रोटॉन है, इंटू एक प्रोटॉन का मास कितना होता है, एक प्रोटॉन का मास होता है one point six seven into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी, यही होता है, ठीक। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, total mass of protons, total mass of protons वो कितना आएगा, इसको सॉल्व करने के बाद आता है वो two point zero one into ten की पावर माइनस फाइव के जी। समझ गए ये बात, ठीक है। तो इतना तो इजी था, बस हमें निकालना ये था। अब देखो हुआ क्या क्या है, अमोनिया, अमोनिया का मास कितना होता है, सेवनटीन ग्राम, तो सेवनटीन ग्राम अमोनिया के अंदर कितने तुम्हारे प्रोटॉन प्रेजेंट होंगे, तो इतने प्रोटॉन प्रेजेंट होंगे। अब तुमसे पूछा था कि थर्टी फोर मिलीग्राम, तो थर्टी फोर मिलीग्राम में क्या होगा, इसको तो सबसे पहले मिलीग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तुम्हारे पास ये आया, ठीक। अब ये बात हुई सिर्फ किसकी, अमोनिया मॉलिक्यूल के अंदर। इस ये भी तो किसी, अ, एटम से मिलके बना है जिसके पास प्रोटॉन होंगे, तो कितने प्रोटॉन थे उसके पास, टेन प्रोटॉन थे। तो हमने क्या किया, टेन प्रोटॉन की भी उनको भी ऐड किया, तो कितने, कितना आया तुम्हारा, ये आ गया तुम्हारा नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने आ गए, टेन आ गए। समझ गए बात, इतना तो हम समझ गए ना। अब देखो ये आ गया तुम्हारा टोटल। अब इसके बाद उनने पूछा कि मास ऑफ प्रोटॉन, तो एक प्रोटॉन का मास कितना होता है, ये होता है एक प्रोटॉन का मास, इतना, ठीक है। और तो भाई इतने, इतने ले-, प्रोटॉन का मास कितना होगा, ये हम इंटू कर देंगे सीधा सीधा, तो हमें आंसर आ जाएगा। समझ गए बात, ठीक। ये वाला क्वेश्चन हो गया, हम दूसरा देखते हैं। देखो हमने पूरा क्वेश्चन तो हम देख चुके हैं ना, ठीक है। अब इसमें क्या बोल रहा है, ये सिर्फ इसने बोला है कि is the answer change if the temperature and, uh, pressure are change. तो क्या टेम्परेचर और आपका प्रेशर चेंज होगा तो क्या इसमें कुछ फ़र्क आएगा कि नहीं आएगा, तो हमें ये बताना है। तो देखो भाई हमने हर जगह बात करी है मास की, ठीक है, तो मास के ऊपर टेम्परेचर और प्रेशर का कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसको, इस आंसर में। ठीक है, तो तुम क्या लिखोगे, तुम लिखोगे और किसकी बात है इसमें, टेम्परेचर की। टेम्परेचर और प्रेशर का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमने किसकी बात करी, मास और चार्जेस की बात करी है ना, इसमें चार्जेस की बात करिए। ठीक है, तो मैं तुमसे क्या कह रहा हूँ कि इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा, no, no change if the temperature, temperature and pressure, pressure are change. ठीक है, कोई भी चेंज नहीं आएगा जाकर तुम टेम्परेचर और प्रेशर को चेंज कर दोगे तो। समझ गए बात, तो ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन हो गया, हम नेक्स्ट वाला देखते हैं। चलो देखो, अब तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि how many neutron and protons are there in the following nuclei. ठीक है, इनमें कितने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन वगैरह है वो सब सब बताना है। ठीक, तो देखो सबसे पहले तुम्हें दिया है थर्टीन सी और सिक्स। ठीक, तो हमें पता है सिक्स क्या है, एटॉमिक नंबर है, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर क्या है तुम्हारा सिक्स। ठीक है, एटॉमिक नंबर क्या बताता है, या तो प्रोटॉन या तो इलेक्ट्रॉन। ठीक है, हमने इसको मान लिया प्रोटॉन। ठीक है, ये हो गया तुम्हारा प्रोटॉन कितने हैं इसमें, प्रोटॉन होगा इसमें सिक्स, जितना एटॉमिक नंबर उतने प्रोटॉन। अब इसमें तुमसे पूछूं कि न्यूट्रॉन कितने होंगे, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन किस किस से बन के बनता है वो, न्यूट्रॉन बनता है तुम्हारा प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से। ठीक है, अब मैं क्या करूं, अगर मैं इसमें से माइनस कर दूं क्या, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर क्या होता है, number of proton, number of proton, तो क्या होगा, पी से पी कैंसिल और सिर्फ आएगा तुम्हारा एन। तो चलो करते हैं, क्या हो जाएगा ये thirteen minus six is equal to कितना आएगा तुम्हारा सेवन। तो न्यूट्रॉन कितने हैं इसमें सेवन। तुमसे क्या क्या पूछा था, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, समझ गए बात। चलो ठीक, ये हो गया तुम्हारा कौन सा, कार्बन का। अब दूसरा देखो तुम्हारा दिया है कौन सा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन दिया है दूसरा तुम्हें। ठीक है, क्या दिया है सिक्सटीन ओ एट। ठीक, तो सिक्सटीन है एटॉमिक मास, एटॉमिक नंबर है कितना एट, एटॉमिक नंबर एट मतलब प्रोटॉन कितने हो गए तुम्हारे पास, प्रोटॉन कितने हो गए, प्रोटॉन हो गए तुम्हारे पास एट। और अब न्यूट्रॉन कितने हो गए, न्यूट्रॉन तुम्हारे पास होगा सिक्सटीन माइनस एट मतलब कि वो भी एट, जितने प्रोटॉन उतने न्यूट्रॉन होगा। समझ गए बात। ठीक, अब चलो बाकी का देखो, बाकी का कौन सा है तुम्हारा, तुम्हारा है मैग्नीशियम ट्वेंटी फोर एम जी, ठीक है, और ये ट्वेल्व, ठीक ट्वेल्व। तो चलो तुम्हारे पास अब प्रोटॉन कितने हो गए, ट्वेल्व, प्रोटॉन तुम्हारे पास ट्वेल्व हो गए, इलेक्ट्रॉन भी तुम्हारे पास ट्वेल्व हो गए। अब न्यूट्रॉन कितने हो गए, न्यूट्रॉन हो जाएंगे तुम्हारे पास ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेल्व मतलब कि ट्वेल्व। ठीक, एम जी का ये हो गया। अब चलो क्या है तुम्हारा एफ ई, ठीक, एफ ई क्या है फिफ्टी सिक्स एफ ई और ये है ट्वेंटी सिक्स, ठीक, फिफ्टी सिक्स और ट्वेंटी सिक्स। अब इसको सॉल्व करो तो क्या आएगा, देखो तुम्हारे पास नंबर, एटॉमिक नंबर कितना है तुम्हारा ट्वेंटी सिक्स, तो तुम्हारे पास प्रोटॉन कितने हो गए ट्वेंटी सिक्स।
है कि नहीं? अब बताओ न्यूट्रॉन कितने होंगे तुम्हारे पास? न्यूट्रॉन कितने होंगे तुम्हारे पास? 56 माइनस ट्वेंटी सिक्स कितना आएगा? 30। न्यूट्रॉन कितने होगा तुम्हारे? 30 होगा ना, 30, ठीक। चलो अब बाकी बचा तुम्हारा एस आर, देखो 88 एस आर, ठीक है, ये होगा 38। सिंपल सा है, जितने इलेक्ट्रॉन जितने एटॉमिक नंबर उतने इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। तो प्रोटॉन कितने होगा तुम्हारे पास? 38, ठीक है। न्यूट्रॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा? 88 माइनस 38, तो एन कितना होगा तुम्हारे पास? 50। तो न्यूट्रॉन कितना है तुम्हारे पास? 50, ठीक है। बस एक चीज क्या याद रखोगे तुम, न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं? Number of neutron, atomic mass, atomic mass minus atomic number, atomic number, समझ गए कैसे क्या आएगा ये? फिर ये आएगा तुम्हारे नंबर ऑफ, ये आएगा तुम्हारे न्यूट्रॉन, ठीक है, ये आएंगे तुम्हारे न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन क्या, कौन सा चार्ज होता है? कोई चार्ज नहीं होता, पॉजिटिव या कुछ भी, कुछ नहीं होता, ठीक है, न्यूट्रल चार्ज। समझ गए बात? इसको एक और तरीके से कैसे लिख सकते हैं? न्यूट्रॉन एटॉमिक मास बनता है तुम्हारा प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से, ठीक है, और एटॉमिक नंबर को हम किससे, या तो इलेक्ट्रॉन या तो प्रोटॉन, दोनों इक्वल अमाउंट में होते हैं एटम में, तो प्रोटॉन तो प्रोटॉन से प्रोटॉन कैंसिल, तो एन बचेगा तुम्हारा, एन मतलब न्यूट्रॉन बचेगा। समझ गए बात? चलो ठीक, अब दूसरा देखते हैं हम, दूसरा कौन सा है। चलो देखो अब क्या है तुम्हारा कि write the complete symbol for the atom with the given atomic number. Z तुम्हें दिया है एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास तुम्हें दिया है ए, ठीक है, तुम्हें ये गिवन है। अब तुम्हें क्या निकालना है, तुम्हें बताना है, सिंबल बताना है कि कौन सा कौन सा प्रेजेंट है। चलो पहला कौन सा है? पहला है जेड सेवनटीन और A thirty five. Atomic number 17 किसका होता है? जल्दी से पीरियडिक टेबल खोल लो, खोल लो और बताओ कि इस पीरियडिक टेबल में सेवनटीन नंबर पे कौन आता है। तो तुम बोलोगे क्लोरीन आता है। क्लोरीन क्या हो गया? तो हम कहाँ लिखते हैं जेड और एम? नीचे क्या लिखते हैं हम? एटॉमिक नंबर। ऊपर क्या लिखते हैं हम? एटॉमिक मास, ठीक है। तो ये हो गया उसका पहला, समझ गए। दूसरा क्या है तुम्हारा? चलो दूसरा क्या है तुम्हारा? दूसरा है जेड तुम्हारा 92 और फिर ए तुम्हारा 233। अब तुम ढूंढते रहो ढूंढते रहो, 92 नंबर पे ढूंढो क्या आएगा तुम्हारे, मिलेगा यूरेनियम। यूरेनियम जिसके लिए लड़ाइयाँ हो रही हैं, समझ रहे हो। ये 92, क्या 92 इसका नीचे, और ये हो जाएगा 233। यूरेनियम बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल भी है, समझ रहे हो, हम ढूंढते रहते हैं। चलो ये क्या है? थर्ड, थर्ड क्या है तुम्हारा? 4, और ये तुम्हें इजीली मिल जाएगा क्योंकि तुम्हें सिर्फ 4 ही कदम चलने पड़ेंगे। तो ये कौन सा है तुम्हारा? बी ई। कौन सा होता है ये? बेरियम, बोरॉन, बताओ बताओ। चलो ठीक, देखो पढ़ लिया होगा अब तक तो। ये क्या होगा? ये होगा 9 और ये होगा 4, समझ गए बात। बोरॉन तो बी होता है, बचा क्या? वही बचा। चलो ये होगा तुम्हारा क्या होगा तुम्हारा ये वाला क्वेश्चन नंबर फोर, तो ये तो ईजी था, ये बहुत ईजी था। पीरियडिक टेबल खोल लोगे तो सीधे सीधे बता दोगे, समझ गए। चलो ठीक है, अब दूसरा देखते हैं हम। देखो क्या है कि yellow light emitted from sodium lamp, ठीक है, हैज़ अ वेवलेंथ कितना तुम्हें दिया है 580 नैनोमीटर। तो तुम्हें पहले तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, मीटर में, तो पहले ही कर लेते हैं। 580 को कन्वर्ट कर लो तो क्या आएगा, ten to the power minus nine metre, क्योंकि छोटी से बड़े पे जा रहे हो, ठीक है। कैलकुलेट द फ्रिक्वेंसी, तो तुम्हें म्यू निकालना है, ठीक है, म्यू निकालना है, म्यू क्या होता है, म्यू इज इक्वल टू होता है सी अपॉन लैम्डा, ठीक, ये होता ही है, ठीक। And wave number of the yellow light, ठीक। सबसे पहले बताओ सी मतलब तुम्हारा क्या है, ये है तुम्हारी फ्रिक्वेंसी, सी है तुम्हारा क्या, स्पीड ऑफ लाइट, वो कितनी होती है, three into ten to the power eight metre per second, यही होता है ना। अब उसके बाद लैम्डा मतलब वेवलेंथ, वेवलेंथ कितनी दी है तुम्हें, वेवलेंथ तुम्हें दिया है लैम्डा इज इक्वल टू, हमने खुद कन्वर्ट कर लिया five eight zero into ten to the power minus nine metre, ठीक, माइनस नाइन मीटर। तो बस अब वैल्यू पुट कर दो तुम तो तुम्हारा फ्रिक्वेंसी आएगा, ठीक है। ये क्या है तुम्हारा v is equal to, ये म्यू है मतलब उसको मैंने ऐसे लिखा, ठीक है, C three into ten to the power eight metre, ऐसे लिख रहा हूँ सेकेंड, मीटर अपॉन सेकेंड, ठीक है, अपॉन ये क्या है तुम्हारा five eight zero into ten to the power minus nine metre into metre, metre से मीटर कैंसिल, बचेगा क्या तुम्हारा सिर्फ सेकंड, ठीक है, सेकंड बचेगा। अब सुनो, अब इसको जब तुम सॉल्व करोगे, ठीक है, जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो ये ऊपर जाएगा, ये जो ten to the power nine है ये ऊपर जाएगा तो किसमें हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो क्या आएगा तुम्हारा, देखो सॉल्व करो इसको, ठीक है, तो ये क्या आएगा तुम्हारा v is equal to five point one seven into ten to the power fourteen, ठीक है, ten to the power fourteen, ये सेकेंड ऊपर तो ये सेकेंड इनवर्स, समझ गए बात। चलो ये आ गई तुम्हारी फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी वैसे भी क्या होती है, one upon T, one upon T यही होता है ना, वन अपॉन रिवॉल्यूशन, जितना रिवॉल्व हो रहा है वन अपॉन पीरियड, ये भी बोलते हैं, ठीक। तो ये क्या हो जाना चाहिए, टाइम की यूनिट क्या होती है, वन सेकेंड, तो ये सेकंड ऊपर जाएगा तो वैसे भी सेकंड इनवर्स आ गया, तो वैसे भी लिख सकते हो तुम और ऐसे भी निकल जाती, तो बता दिया। अब उसके बाद तुमसे पूछा है वेव नंबर, वेव नंबर क्या होता है, वेव नंबर एकदम ही रेसिप्रोकल होता है किसका, वेव नंबर होता है रेसिप्रोकल किसका, वन अपॉन लैम्डा, मतलब वेव लेंथ का क्या होता है वो रेसिप्रोकल होता है, समझ गए। जितनी छोटी वेव लेंथ उतनी ज़्यादा वेव नंबर, समझ गए ना, जितना कम डिस्टेंस बनेगा उतनी ज़्यादा ज़्यादा क्या बनेगी, वेव बनेगी। चलो ये होता है तुम्हारा रेसिप्रोकल। तो चलो v upon one upon one upon तुम्हें कितना दिया है फाइव एट्टी Five eighty into ten to the power minus nine metre, ठीक है, माइनस नाइन मीटर। सॉल्व करो इसको, सॉल्व करो इसको, क्या आएगा तुम्हारा one point seven two four into ten to the power six metre, समझ गए, ten to the power six metre inverse, समझ गए बात। ये हो जाएगा तुम्हारा वेव नंबर, ठीक। चलो ये हो गया हमारा वेव नंबर। देखो कि find energy of each photons, ठीक है, इन विच तुम्हें क्या क्या दिया है, तुम्हें फ्रिक्वेंसी दी है, ठीक है, और तुम्हें वेवलेंथ भी दिया हुआ है, ठीक, करस्पॉन्ड तुम्हें लाइट की फ्रिक्वेंसी और वेवलेंथ दी हुई है। तुम्हें निकालना क्या है, देखो सबसे पहले तो तुम्हें क्या दी है, ये एंगस्ट्रॉम में दी है, ठीक, तो तुम्हें एंगस्ट्रॉम से कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर में, ठीक है। तो तुम छोटे से बड़े पे जाओगे तो वो क्या होता है वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो, ठीक है, into ten to the power minus ten metre. तो ये हो जाएगा तुम्हारा किसमें, मीटर में। लैम्डा इक्वल आ गया तुम्हारा zero point five zero into ten to the power minus ten metre. चलो उसके बाद अब तुम्हारे पास क्या है, फ्रिक्वेंसी, मतलब तुम्हारे, तुम्हारे पास फ्रिक्वेंसी है, मतलब क्या है, म्यू तुमको पता है, म्यू कितना है तुम्हारा three into ten to the power fifteen, ठीक है, हर्ट्ज, मतलब इसको सेकंड इनवर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। चलो अब तुम्हें निकालना क्या है, एनर्जी। एनर्जी क्या होता है, E is equal to H mu होता है, E is equal to H mu होता है, ठीक है। तो ई की वैल्यू यहाँ पे एच क्या है तुम्हारा, प्लैंक कांस्टेंट, और प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, six point six two six into ten to the power minus thirty four, ये है तुम्हारी प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू, ठीक है। तो ई इज इक्वल टू, ठीक है, ये तुम्हारा एच, म्यू क्या होता है तुम्हारा, म्यू हमें पता है सी अपॉन लैम्डा होता है, तो ये क्या हो जाएगा सी अपॉन लैम्डा, और सी क्या है तुम्हारा, स्पीड ऑफ लाइट, सबको पता है स्पीड ऑफ लाइट क्या होती है। देखो ई इज इक्वल टू तुम्हारा क्या होगा, फिर यहाँ पे वैल्यू रखो six point zero six two six into ten to the power minus thirty four into three into ten to the power eight metre per second, यही होता है ना, अपॉन, अपॉन लैम्डा कितना है तुम्हारा, लैम्डा हमने निकाला zero point zero zero point five zero, zero point five zero, ठीक है, into ten to the power minus ten, है ना, ठीक है, ये आया तुम्हारा। तो क्या आएगा, ई इज इक्वल टू आएगा तुम्हारा three point nine eight into ten to the power minus fifteen joule, ठीक, ये आएगा तुम्हारा एनर्जी, किसकी, फोटोन की। तुम्हारी एनर्जी आ गई कितनी, three point nine eight into ten to the power minus fifteen joule. और जूल कैसे आई, जूल कैसे आई, देखो एनर्जी की यूनिट क्या होती है, जूल, ठीक है, और ये मीटर पर सेकेंड, ये मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और क्या है लैम्डा, ये वाला मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और यहाँ फिर जब तुम लैम्डा की वैल्यू निकालोगे वो भी कटेगा, ठीक, और एच वो भी तुम्हें क्या जूल होते हैं ना, जूल मीटर, मीटर इनवर्स यही होते हैं ना, ठीक। तो ये हो जाएगा तुम्हारा क्या, एनर्जी की यूनिट ही जूल होती है, एनर्जी को हम जूल और कैलोरी में भी, अ, क्या करते हैं, मेजर करते हैं ना। तो ये वाला हो गया हमारा। चलो अब दूसरा देखते हैं हम। देखो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि calculate the wavelength, frequency and wave number of the following whose period is कितना दिया है, two into ten to the power minus ten second, इतना तुम्हें गिवन है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तुमसे पूछ क्या रहा है, सबसे पहले तुमसे पूछ रहा है वो वेवलेंथ, वेवलेंथ मतलब लैम्डा पूछ रहा है। उसके बाद तुमसे पूछ रहा है फ्रिक्वेंसी मतलब म्यू पूछ रहा है, और वेव नंबर, वेव नंबर मतलब क्या पूछ रहा है तुम्हारा, म्यू बार, ठीक है। इतना समझ गया हम। देखो ये तुम्हारा क्या है, वेव लेंथ, ठीक है, ये क्या है तुम्हारी फ्रिक्वेंसी, और ये पूछ रहा है तुमसे वेव नंबर। इतनी सारी चीज़ें पूछ रहा है। चलो अब रिलेशन लगाना चालू कर दो, ठीक है। चलो हम क्वेश्चन पे बाद में ध्यान देंगे, हम रिलेशन पे ध्यान देंगे। सबसे पहले वेवलेंथ, हमें पता है वेवलेंथ या फिर वेव नंबर रेसिप्रोकल होते हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो चलो एक निकालेंगे तो दूसरा आ जाएगा, ठीक है। चलो अब ये बात बताओ, बहुत अच्छे से, ये बहुत इजी वाला क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। तो इस पर ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना, टाइम भी नहीं देना इसको, सीधे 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 कर लेंगे हम। हमें पता है म्यू इज इक्वल टू होता है सी बाय लैम्डा, ठीक है। और सी हमें पता है ये क्या होता है, स्पीड ऑफ लाइट, मतलब इसकी वैल्यू तो हमें पता होती है three into ten to the power eight metre per second, ये हमें पता होती है, ठीक है। चलो इतना अपना हो गया। अब तुम्हें चाहिए क्या है, तुम्हें चाहिए म्यू। म्यू हमें एक और चीज़ पता है, म्यू क्या होता है तुम्हारा, फ्रिक्वेंसी एक और चीज़ होती है, वो क्या होता है वन अपॉन टाइम, या फिर तुम इतना बोल सकते हो वन अपॉन जितना पीरियड है वो राउंड ले रहा है, यही होती है फ्रिक्वेंसी। हम बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं ये वाला, ठीक है। बिल्कुल टाइम नहीं देना, अपन सीधे सीधे करेंगे। अब देखो म्यू इज इक्वल टू हम कैसे निकाल सकते हैं, हमको क्या गिवन है, हमको गिवन है पीरियड, ठीक है। तो म्यू इज इक्वल टू क्या जाएगा, mu is equal to one upon, मैं बोल सकता हूँ टाइम मतलब पीरियड या फिर कोई भी क्या तुम्हारा एक रिवॉल्यूशन, ठीक है। तो हम ले लेंगे इसको, ये कितना दिया तुम्हें टू इंटू टेन की पावर माइनस टेन सेकेंड, इतना तुम्हें गिवन है, इतना तो समझ गए ना तुम। मतलब वन अपॉन टाइम मतलब तुम्हें वही दिया है, ये देखो इनडायरेक्टली तुम्हें टाइम ही दिया है ना, ठीक है। इनडायरेक्टली क्या तुम्हें देख ही रहा सेकंड है वो, समझ गए इतना, ठीक है। तो हम म्यू निकालेंगे तो क्या आएगा तुम्हारा, तुम्हारा म्यू निकालेंगे तो हम इससे क्या निकाल सकते हैं, लैम्डा निकाल सकते हैं, क्योंकि सी की वैल्यू हमें पता है। बस सारी वैल्यू पुट करो, म्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हाफ है तो मैं इसको जीरो पॉइंट फाइव लिख दूँ, जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है, और इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो क्या लिखूंगा, mu is equal to five into ten की पावर माइनस नाइन, ठीक है, माइनस नाइन। और ये पूरी यूनिट किस में आएगी, ये देखो सेकंड ऊपर जाएगा तो सेकंड इनवर्स, सेकंड इनवर्स, और फ्रिक्वेंसी की यूनिट किस में आती है, सेकंड इनवर्स में, तो उसको नहीं भूलना। चलो एक चीज़ आ गई हमारी, तो हमसे पूछा था फ्रिक्वेंसी, हमने फ्रिक्वेंसी बता दी, ठीक है। चलो ये वाला हो गया हमारा। अब इससे हम क्या निकाल सकते हैं, वेवलेंथ, और वेवलेंथ से क्या निकाल सकते हैं हम, वेव नंबर। तो बस सारी वैल्यू को पुट करो, क्या आएगा देखो, लैम्डा इज इक्वल टू क्या होगा तुम्हारा, लैम्डा इज इक्वल टू, यहाँ से देखना, लैम्डा इज इक्वल टू क्या जाएगा, C by mu, C by mu ये आएगा, बस वैल्यू पुट कर दो, क्या जाएगा, three three into ten to the power eight metre per second, three into ten to the power eight metre per second, ये हमें पता है। अब हमारी ये कितनी आई है, फाइव इंटू टेन की पावर माइनस नाइन सेकेंड इनवर्स, ठीक है, ये आया है हमारा, ये सेकंड इनवर्स और ये, ये सेकंड इनवर्स, ये सेकंड, तो दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे, बचेगा क्या, मीटर। और वेव लेंथ है, लेंथ है तो मीटर में ही आएगी, तो लैम्डा इज इक्वल टू क्या आएगा, सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर। समझ गए इतना? चलो दो चीज़ आ गई हमारी, और अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है वेव नंबर। लैम्डा कर देंगे इसको वन अपॉन लैम्डा, तो देखो wave number is equal to one by lambda, इसको सॉल्व करोगे, वैल्यू पुट करो जरा, क्या आएगा, one upon six into ten की पावर माइनस टू मीटर, ठीक है, माइनस टू मीटर। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, sixteen point six six metre inverse. क्या है तुम्हारा यह sixteen point six six metre inverse. अब तुम खुद सोचो ज़रा, यूनिट को मिला लो, फ्रिक्वेंसी की यूनिट वन अपॉन टी, मतलब टाइम नीचे है तो सेकंड इनवर्स, ठीक है। चलो उसके बाद क्या है तुम्हारा wave number, wave number reciprocal होता है वेव लेंथ का, तो क्या हो जाएगा मीटर इनवर्स। बहुत अच्छे, ठीक है। तो चलो हमारी तीन चीज़ आ गई, रिलेशन पता होना था, बाकी तुम पूरा कर लेते, ठीक है, समझ गए वाला क्वेश्चन। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। देखो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि what is the number of photons of light with a wavelength, कितनी वेवलेंथ दी है तुम्हें, फोर थाउजेंड पिकोमीटर, ठीक है, that provide one joule of energy, one joule of energy provide कर रही है, इतनी वेवलेंथ है, तो मैं निकालना क्या है, तुम्हें वेव नंबर, तुम्हें क्या निकालना है, नंबर ऑफ फोटॉन्स निकालने हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स निकालने हैं, ठीक है। तो बस ध्यान दो, अब कैसे निकालोगे हम, ई इज इक्वल टू, हमें क्या चाहिए, एनर्जी हमें गिवन है, वेवलेंथ गिवन है, तो हमें एनर्जी चाहिए होगी, ठीक है। एनर्जी से हम क्या निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ फोटॉन्स निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे वो हम देखते हैं। देखो ई इज इक्वल टू, हमें एक और रिलेशन पता है क्या होता है, एच सी बाय लैम्डा होता है, ये हमें पता है, एस सी बाय लैम्डा होता है ना, ठीक है। और हमें एक चीज़ पता है, ठीक है, अगर हम क्या कर रहे हैं वन जूल कितने एनर्जी के इक्वल होता है, एनर्जी की यूनिट है ये ना, ठीक है, तो हम वैसे निकालेंगे। देखो अब हमें पता है E is equal to energy है, एनर्जी हमें दी नहीं है, एनर्जी हमें निकालनी पड़ेगी। एच इज इक्वल टू हमें पता है प्लैंक कांस्टेंट कितना होता है, six point six two six into ten की power minus thirty thirty four, यही होता है, ठीक है। सी इज इक्वल टू क्या होता है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ये जूल सेकेंड होता है, ठीक है। अब इधर आओ, लैम्डा तुम्हें कितना गिवन है कि नहीं है गिवन, जरा देखो, तुम्हें दिया है फोर थाउजेंड पीकोमीटर, पीकोमीटर मतलब फोर थाउजेंड इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व हो रहा होगा ना, उधर ट्वेल्व हो रहा होगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, फोर इंटू टेन की पावर माइनस नाइन, ये मीटर में आएगा, ठीक है। बस सारी की सारी वैल्यूज़ को हम इधर पुट करेंगे तो क्या आएगा, देखो ई इज इक्वल टू आएगा, E is equal to six point six two six into ten की power minus thirty four into, ठीक है, स्पीड ऑफ लाइट कितनी दिया तुम्हें, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड, है ना। उसके बाद लैम्डा कितना है तुम्हारा, फोर इंटू टेन की पावर माइनस नाइन मीटर, ठीक है, ये तुम्हें गिवन है। तो ई इज इक्वल टू क्या आएगा, देखो E is equal to four point nine six nine into ten की पावर माइनस सेवनटीन जूल, ये आएगा तुम्हारा, ठीक है। चलो इतना तो आ गया हमारा, है ना, इतना हमारा आ चुका है। अब हमें एक चीज़ पता है, क्या है, ये हमारे जितने फोटॉन्स प्रेजेंट थे उनकी एनर्जी आ गई, टोटल एनर्जी आ गई, हमसे यही दिया था ना, टोटल एनर्जी कितनी आई हमारी, four point nine six nine into ten की पावर माइनस सेवनटीन जूल, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि इस एनर्जी से क्या हुआ है, four point nine six nine into ten की पावर माइनस सेवनटीन जूल से हमारा एक फोटोन निकल गया, हमारे फोटोन निकले, ठीक है। अब हमसे पूछा है कि एक जूल अगर हम देंगे, मतलब वन जूल देंगे तो कितना आएगा, देखो वन जूल देखेंगे देंगे तो हम मानते हैं हमारे एक्स फोटोन निकल जाएंगे, ठीक है। अब उन्होंने पूछा एक्स का मतलब, तो हमने बताया एक्स इज इक्वल टू होता है कितना हो जाएगा तुम्हारा, देखो वन वन अपॉन ये हो जाएगा four point nine six nine into ten की पावर माइनस सेवनटीन जूल, यही हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तुम तो क्या आएगा तुम्हारा एक्स इज इक्वल टू, मतलब क्या हो रहा है, अगर तुमने इतनी वन जूल एनर्जी दी, तुम अगर वन जूल एनर्जी दोगे तो कितने फोटोन निकलेंगे तुम्हारे, two point zero one two into ten की पावर माइनस सिक्सटीन फोटोन। देखो ओवरऑल हुआ क्या कि ये इतना तुम्हें निकालने थे नंबर ऑफ फोटोन, ठीक है, जिसकी वेवलेंथ कितनी हो, 4000 पिकोमीटर पे हो, जब हम दें एक जूल ऑफ एनर्जी दें, ठीक है। तो हमने टोटल एनर्जी निकाल ली सबसे पहले, तो कितने कब पे, इतने वेवलेंथ के ऊपर हमने टोटल एनर्जी निकाल ली। समझ गए बात। टोटल एनर्जी कितनी आई हमारी, ई का हमने रखा, ये वैल्यू कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, बाकी हमें पुट क्या करना था, सिर्फ लैम्डा। लैम्डा हमें गिवन था, हमने लैम्डा से पुट करा तो हमारी टोटल एनर्जी इतनी आई। टोटल एनर्जी ऑफ फोटॉन्स मतलब जितने जितनी एनर्जी पे फोटॉन्स निकल रहे होंगे, जितने भी निकल रहे हैं वो, तो हमारी वो आ गई, ठीक है। तो हमने क्या देखा कि भाई इतनी एनर्जी पे हमारा एक फोटॉन निकल रहा है, ठीक है, एक फोटॉन की एनर्जी हमने निकालनी कि इतनी एनर्जी एक फोटॉन लेके निकल रहा है, ठीक है। तो अब हमसे पूछा था कि एक जूल में, एक जूल अगर हम देंगे तो कितने निकलेंगे, तो हमने माना एक्स, ठीक है, हमने माना उसको सपोज करा एक्स। तो फिर ये बताओ जब हमने एक्स सपोज किया तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी तुम्हारी, क्रॉस ही तो करना है, ये हो जाएगा वन अपॉन, ठीक है, ये हो जाएगा one upon four point nine six nine और फिर आ जाएगा तुम्हारा कितना two point zero one two into ten की पावर माइनस माइनस सिक्सटीन नहीं सिक्सटीन, क्योंकि ये ऊपर जाएगा ना, इन्वर्स है, ठीक है, ये आ जाएगा तुम्हारा फोटॉन्स, इतने नंबर ऑफ फोटॉन्स प्रेजेंट हैं, इतना समझ गए वाला, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। तो देखो ये क्या कह रहा है, अ फोटोन ऑफ वेवलेंथ क्या है four into ten to the power minus seven metre, ठीक है, क्या strikes on metal surface, the work function of the metal, तुम्हें वर्क फंक्शन दिया है कितना two point one three E V, calculate work function क्या होता है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी एनर्जी देना पड़े, ठीक है, जितना भी वर्क डन तब हो तो वो होता है तुम्हारा वर्क फंक्शन, ठीक है। चलो ठीक, वो बता दिया। The energy of photon, energy of photon निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से लगा दो भाई, ई इज इक्वल टू क्या था, H C upon lambda. H कितना होता है तुम्हारा six point six two six into ten to the power minus thirty four into C भी कांस्टेंट होता है three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। ये सब तो अपन को अब करते आ रहे हैं तो पता है। लैम्डा, लैम्डा कितना दिया तुम्हें, four into four into ten to the power minus seven, ये तुम्हें लैम्डा दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से तुम ई निकालोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, ठीक है, जब इसको तुम ई निकालोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ई इज इक्वल टू आएगा four point nine seven into ten to the power minus nineteen joule, ठीक है, माइनस नाइनटीन जूल, मतलब एक ई वी कितना है तुम्हारा, एक ई जो इलेक्ट्रॉन था वो कितना है तुम्हारा four point nine seven into ten to the power minus nineteen joule आया एक इलेक्ट्रॉन। अब इनने क्या दिया है तुम्हें, एक इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी दिया है sixteen point one point six zero two two into ten to the power minus nineteen, ठीक है। अब क्या एक एनर्जी कितना आएगा, एक जूल का कितना वैल्यू आएगा, जब एक ई था, ठीक है, तो एक इसका वैल्यू कितना आएगा, वन ई वी का। चलो कंपेयर करते हैं हम, ठीक है। जब एक एनर्जी दे रहा था तो इतना जूल बना, ठीक है, इतना जूल बना। अब मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि कितने ईवी लगेंगे कब, जब इतना इतना यूज़ होगा, ठीक है, जब इतना यूज़ होगा, ठीक। देखो ये होगा one point six zero two two into ten to the power minus nineteen joule, ठीक है। मैंने तुमसे सिर्फ ये बोला हमारी एनर्जी आ गई जूल में, ठीक है, हमको इतना जूल चाहिए तो हम का हमारा कितना ईवी आएगा, मतलब कितना हमारा क्या आएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट, समझ गए, इलेक्ट्रॉन वोल्ट ईवी कितना आएगा हमारा वो निकालना है हमें, ठीक है। हमें ये जूल, अब क्या होगा, कितना ईवी होगा ये, इसको चलो सॉल्व कर लो तो क्या होगा, एक्स, समझ गए, एक ईवी गिवन है। अब हमें वन ईवी गिवन है, one EV is equal to कितना है, one point six zero two zero into ten to the power minus nineteen joule. तो हमें कितने ईवी लगेंगे जब हम क्या करें, जब क्या four point nine seven into ten to the power minus nineteen joule energy दी जाएगी, तो कितने ईवी आएंगे। तो बस x की वैल्यू निकालो उधर से, x की वैल्यू क्या आएगी तुम्हारी, ये आ जाएगी four point nine seven into ten to the power minus nineteen, इसको ऊपर इसको नीचे, अपॉन ये क्या हो जाएगा one point six zero two zero into ten to the power minus nineteen, ये दोनों जूल में है, ठीक है, ये दोनों जूल में है, तो जूल जूल कैंसिल, x क्या आएगा तुम्हारा, ठीक है, जब इन दोनों को कट करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा थ्री पॉइंट वन ईवी, समझ गए बात, ये आ जाएगा तुम्हारा थ्री पॉइंट वन ईवी। अब ये हमें निकालना क्यों पड़ा, क्योंकि हमें वर्क फंक्शन निकालना है, समझ गए। चलो ये आ गया हमारा, चलो अब दूसरा देखते हैं हम, चलो ये आ गया। अब देखो, अब तुम्हें क्या काइनेटिक एनर्जी ऑफ इमिशन निकालना है, तो क्या काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, K E is equal to क्या होता है, E minus work function, work function, ठीक है, ई माइनस वर्क फंक्शन। और काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है, वो क्या होता है तुम्हारा one upon two M V square is equal to E, E कितना आया तुम्हारा three point one, three point one minus minus तुम्हें वर्क फंक्शन कितना दिया हुआ है, वर्क फंक्शन तुम्हें दिया है टू पॉइंट वन थ्री, ठीक है, टू पॉइंट वन थ्री। जब इसको जब तुम सॉल्व करोगे तो कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा one upon two M V square is equal to क्या होगा ये जीरो पॉइंट नाइन सेवन, ठीक है, जीरो पॉइंट नाइन सेवन। बस अब क्या तुम यहाँ से v की वैल्यू निकाल सकते हो, m क्या होगा, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि वही तो निकल रहा है, ठीक है, उसी का तो एमिशन करना है, तो मास क्या आएगा तुम्हारा इलेक्ट्रॉन का, तो बस वैल्यू निकाल लो v की, v की क्या आएगा तुम्हारा, देखो v तुम्हारा क्या हो जाएगा, v is equal to क्या होगा तुम्हारा, v square is equal to ये हो जाएगा into zero point nine seven into ये हो जाएगा टू, ठीक है, ये हो जाएगा टू, है ना, ठीक है, ये हो जाएगा टू। अब न-, बात किसकी चल रही है, नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की चाहिए, ठीक है, नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो वो क्या होंगे फिर से भाई N A zero six point zero two two into ten to the power twenty three upon, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा एम, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है तुम्हारा, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता था thirty one minus thirty one, K G में था ना, ट्वेंटी एट से कन्वर्ट किया था, याद करो, ठीक है, क्या था एम से, एम में था पहले, एम जी में था, फिर कन्वर्ट किया, ग्राम में था, उसको कन्वर्ट किया था उसमें, तो ये हो जाएगा तुम्हारा क्या ये। अब इधर से जब तुम वी की वैल्यू निकालोगे, ठीक है, जब इधर से तुम वी की वैल्यू निकालोगे तो वो क्या आएगी, वो क्या आएगी तुम्हारी zero point five eight three into ten to the power six metre per second, ठीक है, ये आ जाएगी तुम्हारी वी की वैल्यू। तो वेलोसिटी कितनी आई तुम्हारी, वेलोसिटी उसमें ही आती है ना मीटर पर सेकेंड में, ठीक, तो ये हो गया तुम्हारा फॉर्मूला, ठीक, इतना इतना आ गया तुम्हारा वेलोसिटी, ये आ गई, काइनेटिक एनर्जी कितनी थी तुम्हारी three point one, three point one minus zero point one three करा था तो आया था, ठीक। उसके बाद एनर्जी तो हमने निकाल ही ली, एनर्जी कितनी आई थी हमारी, एनर्जी आई थी हमारी ये देखो, ये ब्रैकेट बना दी, ठीक है, यहाँ से, और यहाँ से ही हमने क्या निकाला था, ईवी निकाला था हमारा, समझ गए, ईवी निकाला था हमारा। जितना भी तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें वर्क डन लगता है एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए, वो होता है तुम्हारा वर्क फंक्शन। चलो ठीक है, ठीक, ये हो गया तुम्हारा नाइन्थ क्वेश्चन। अब चलो दूसरा देखते हैं। चलो देखो अब क्या है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन ऑफ वेवलेंथ, अब वेवलेंथ दी है तुम्हें नैनोमीटर में, ठीक है, तो is just sufficient to ionize the sodium atom, ठीक है, calculate the ionization enthalpy of sodium in kilogram mole inverse, ठीक है। तो ये क्या होता है कि भाई देखो एक मोल मतलब सोडियम को आयोनाइज करने के लिए तुम्हें कितनी क्या लगेगी, कितना आयोनाइजेशन एनर्जी लगेगा, तुम्हें ये बताना है। तो आयोनाइजेशन एनर्जी कैसे निकालोगे, ठीक, ई अपॉन क्या हो जाएगा इंटू एन ए, क्योंकि किसकी बात चल रही है, मोल्स की बात चल रही है, ठीक है, अपॉन थाउजेंड, ठीक है। तो ऐसे निकालेंगे हम क्या, आयोनाइजेशन ऑफ एन ए, ठीक है, ऐसे निकालेंगे हम। अब हमें सबसे पहले चाहिए E, E is equal to क्या होता है, H C upon lambda. H की वैल्यू हमें पता है कितनी होती है, six point six two six into ten to the power minus thirty four, यही होती है एम आई, ठीक है। अब, अब क्या है, सी की वैल्यू कितनी होती है, three into ten to the power eight upon three into, ठीक है, लैम्डा कितना दिया तुम्हें, फोर टू फोर टू, जो कि दिया है तुम्हें नैनोमीटर में, नैनोमीटर से कन्वर्ट करोगे तो कितने में होगा वो, ten to the power minus nine metre में, तो लिख दो ten to the power minus nine metre. समझ गए बात। चलो अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, वो आएगा ई इज इक्वल टू, ये आएगा zero point zero eight two one into ten to the power minus seventeen joule, ठीक है, ये आएगा तुम्हारा एनर्जी। अब तुम्हारे पास एनर्जी आ गया, एवोगैड्रो नंबर तुम्हें पता है, ठीक है, ई की वैल्यू तुमने अभी निकाल ली, और ये क्या है थाउजेंड से तुम्हें डिवाइड करना है, ठीक है, तो ये आ जाएगा तुम्हारा पूरा का पूरा आंसर। तो चलो देखते हैं वो क्या आएगा। ठीक, चलो रखो आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन एनर्जी, ठीक, ऑफ सोडियम आएगा, ठीक है, वो कितना आएगा तुम्हारा, वो आएगा तुम्हारा देखो ई, ई कितना है zero point zero eight two into ten to the power minus seventeen into Avogadro number कितना होता है six point zero two three into ten to the power twenty three. ये टू टू या ट्वेंटी थ्री दोनों होते हैं, मतलब अलग अलग बुक में अलग अलग भी दिए हैं, ठीक, मतलब ज़्यादातर तो टू टू ही लेते हैं, ठीक है। अब देखो ये हो जाएगा थाउजेंड, ये हो जाएगा थाउजेंड, जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा फोर नाइन सेवन, ठीक है, यह जाएगा तुम्हारा क्या आयनाइजेशन एनर्जी, एनर्जी है तो किसमें आएगा जूल में, पर मोल इनवर्स। देखो मोल कहाँ से आया, ये देखो ये मोल, ठीक है, और ये क्या तुम्हारा केजे में था, ये जूल में था, ठीक है, तो ये कन्वर्ट हो गया। चलो ठीक, ये आ गया हमारा फोर नाइन सेवन के जे मोल इनवर्स। चलो ठीक, चलो अब दूसरा देखते हैं हम। चलो देखो क्या है कि a watt bulb emits monochromatic yellow light of wavelength zero point five seven micrometre, ठीक है। अब इसको कन्वर्ट करो माइक्रोमीटर का तो क्या आएगा zero point five seven micrometre into ten to the power minus six metre होगा इसका, ठीक है, इतना होगा। Calculate the rate of emission of quanta per second, quanta per second, ठीक है। तो तुम्हें रेट ऑफ एमिशन क्या होता है, पावर अपॉन क्या होगा ई, मतलब एनर्जी जितना लग रहा है वो। तो अब तुम्हें एनर्जी तो है, ठीक, एनर्जी ही तो निकालना पड़ेगा तुम्हें। अब एनर्जी निकालना पड़ेगा तो चलो एनर्जी क्या है, ई इज इक्वल टू क्या होता है तुम्हारा एच सी अपॉन लैम्डा, ठीक है। एच कितना होता है तुम्हारा, एच हम कब से पढ़ते आ रहे हैं six point six two six into ten to the power minus thirty four, ठीक है, यही होता है जूल सेकेंड। अब उसके बाद तुम्हें क्या चाहिए, सी, सी पता है हमें three into ten to the power eight metre per second. उसके बाद लैम्डा, लैम्डा हमारा कितना है zero point five seven into ten to the power minus six metre. बस सब कुछ आ गया है, ठीक है। अब वैल्यू पुट करना है तुम्हें, तो वैल्यू पुट करो, चलो वैल्यू पुट करो, क्या आएगा ई इज इक्वल टू, हाँ ई इज इक्वल टू आएगा six point six two six into ten to the power minus thirty four into three into ten to the power eight upon lambda कितना है zero point five seven into ten to the power minus six. समझ गया, सीधे सीधे वैल्यू पुट करनी थी, ठीक है। अब जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ठीक है, क्या आएगा तुम्हारा ई इज इक्वल टू आएगा three point four eight into ten to the power minus nineteen joule, ये आ गया, ये आ गया तुम्हारा, ठीक है। तुम्हें क्या दिया है, तुम्हें पावर दिया हुआ है, पावर दिया है तुम्हें, वॉट में पावर दिया है ऑलरेडी, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, पावर, पावर दिया है, एनर्जी दिया है, तो तुम क्या निकाल सकते हो, रेट ऑफ इमिशन निकाल सकते हो, ठीक है, रेट ऑफ इमिशन निकाल सकते हो। तो चलो निकालते हैं, चलो निकालते हैं, क्या है देखो 25 अपॉन कितना है तुम्हारा, ये है three point four eight into ten to the power minus nineteen, ठीक है। तो ये क्या आएगा तुम्हारा सेवन पॉइंट फोर, ठीक, into ten to the power ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा नाइनटीन, ठीक है। और ये किस में होगा, सेकंड में होगा, क्योंकि क्या रेट निकालना है ना, तो सेकंड तो होगा, ये सेकंड में हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। हाँ चलो ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर, ठीक है। और यूनिट बोला था तो यूनिट किस में होगा, सेकंड इनवर्स में, समझ गए बात। चलो ठीक, ये वाला हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। अब चलो दूसरा देखते हैं। अब क्या कह रहा है तुम्हारा, इलेक्ट्रॉन आर एमिटेड, ठीक, विथ वेलोस-, जीरो वेलोसिटी, जीरो वेलोसिटी से वो कहाँ हो रहे हैं, एमिट हो रहे हैं from a metal surface when it expose to radiation of wavelength, इतनी वेवलेंथ से जब तुम एक्सपोज करते हो तो वो जीरो वेलोसिटी से क्या हो रहे हैं तुम्हारे, एमिट हो रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स। इतना समझ गए, ठीक है। तो देखो ये है सिक्स एट जीरो जीरो, तुम्हें क्या दिया, इस वेवलेंथ से वो एमिट हो रहे हैं, लैम्डा तुम्हें गिवन है, ठीक है। तो ये बताओ एंगस्ट्रॉम क्या होता है, टेन की पावर माइनस टेन, तो देखो जो जाएगा six eight zero zero into ten की पावर माइनस टेन मीटर, अगर मैं मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटी एट इंटू टेन की पावर माइनस एट मीटर, इतना समझ गए, ठीक है। तो लैम्डा हमारा ये आ गया। अब calculate the threshold frequency and work frequency, work function. तो ठीक है, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी क्या होती है तुम्हारी, म्यू नॉट तुम्हें गिवन है, ठीक। अब थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी होती क्या है, सबसे पहली चीज़ तो तुम्हारे दिमाग में ये आना चाहिए। देखो थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी क्या होती है, वो मिनिमम फ्रिक्वेंसी जहाँ से इलेक्ट्रॉन तुम्हारा एमिट हो जाए, ठीक है। चलो, और वर्क फंक्शन क्या होता है कि भाई मेटल, एक मेटल सरफेस है तुम्हारी, मान लो ये तुम्हारी एक मेटल सरफेस है, ठीक है, इस पर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है बहुत सारे, इस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी मिनिमम एनर्जी लगेगी, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, वर्क फंक्शन, उसको हम बोलते हैं वर्क फंक्शन। और कई जगह पे जो वर्क फंक्शन है और उसको एनर्जी के इक्वल ही माना है, ठीक है। तो वर्क फंक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, डब्ल्यू इज इक्वल टू होता है तुम्हारा एच म्यू नॉट, और ये तुम्हें थोड़ा सा, थोड़ा सा याद आ रहा होगा, E is equal to H mu होता है, ठीक है। चलो वहाँ से याद आ रहा होगा ना तुम्हें, ठीक है। ये कितना है, एच म्यू नॉट। तो हम वर्क फंक्शन तो निकाल सकते हैं क्योंकि एच की वैल्यू हमें पता है, म्यू नॉट की हमें बस वैल्यू निकालनी है, ठीक है। फ्रिक्वेंसी की बस हमें वैल्यू निकालनी है, तो हम वो कैसे निकालेंगे, चलो वो देखते हैं हम। तो कैसे निकालोगे तुम, देखो म्यू यहाँ पे अपन निकालते हैं, mu naught is equal to क्या होता है, म्यू इज इक्वल टू क्या होता है, सी बाय लैम्डा। तो ये क्या हो जाएगा, सी बाय लैम्डा, ठीक है। फ्रिक्वेंसी तो यही होती है ना, सी बाय लैम्डा। सारी वैल्यूज तुम्हें पता है कि नहीं पता है, देखो सी तो का वैल्यू तुम्हें पता है, नहीं पता है तो अब तक तो याद कर लो, ठीक है। और लैम्डा तुम्हें तो हमने आप अभी निकाल लिया, तो mu naught is equal to three into ten की पावर एट मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और लैम्डा क्या है तुम्हारा, लैम्डा तुम्हें देखो कितना गिवन है, लैम्डा तुम्हारा आया है सिक्सटी एट इंटू टेन की पावर माइनस एट, ठीक है। ये मीटर पर सेकेंड होता है, ये मीटर है, मीटर से मीटर कैंसिल, ठीक है। तो यूनिट किसमें आएगी, ये नीचे जाएगा तो सेकंड इनवर्स में आएगी। तो mu naught is equal to कितना आएगा तुम्हारा, ये देखते हैं four point four one four into ten की पावर, देखो ये कितना है, देखो ये कितना आएगा तुम्हारा four point four one four into ten की पावर फोर्टीन, ठीक है, सेकेंड इनवर्स। इतना समझ गए हम, ठीक है। ये जाएगा तुम्हारा इतना। अब तुम्हें निकालना क्या, वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन कैसे निकालोगे तुम, ये ऐसे एच और तुम सिर्फ सीधे वैल्यूज तो पुट करनी है अब तुम्हें, तो क्योंकि फॉर्मूला तुम्हें पता ही है, ठीक है, फॉर्मूला पता है, सीधा चलो वैल्यू पुट करो सीधे। देखो क्या होता है तुम्हारा work function, work function is equal to होता है six point six two six into ten की power minus thirty four into into कितना है तुम्हारा four point four one into ten की पावर फोर्टीन सेकेंड इनवर्स, यही होता है तुम्हारा, ठीक है। चलो तो इतना हम समझ गए। तो वर्क फंक्शन क्या आएगा, वर्क फंक्शन एक तरीके की एनर्जी है ना ये, ठीक है। तो ये क्या आएगा तुम्हारा two point nine two into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ये आएगा तुम्हारा क्या, वर्क फंक्शन। और एन हमने अभी बताया था जैसे कि जो वर्क फंक्शन है वो एक तरीके की एनर्जी है, ठीक है, तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, जूल। समझ गया इतना, ठीक है। तो चलो ये वाला क्वेश्चन हो गया हमारा, समझ गया होगा अच्छे से, क्योंकि हमें निकालना ही क्या था, हमें ये पूरी वेवलेंथ गिवन थी, ठीक है। हमें क्या चाहिए था, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी, ये तुमने पढ़ा हुआ है ना, थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी क्या होता है, वर्क फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो सीधे सीधे तुम फॉर्मूले पुट करो कि म्यू नॉट क्या होता है तुम्हारा, सी बाय लैम्डा, ठीक है। और हमने उससे ही बताया कि जो वर्क फंक्शन है एनर्जी के इक्वल होता है वो एच अपॉन म्यू नॉट, ठीक है, एच अपॉन म्यू नॉट नहीं, एच म्यू नॉट। तो हम सिर्फ ये वैल्यू चाहिए तो वर्क फंक्शन हम निकाल सकते हैं ईजिली। तो ये वैल्यू निकाली हमने और यहाँ पे सीधे पुट कर दिया, तो क्या है हमारा वो आंसर आ गया, ये दोनों आंसर आ गए। ये पहला आंसर आ गया हमारा फ्रिक्वेंसी, दूसरा आ गया हमारा वर्क फंक्शन। समझ गए इतना, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, चलो देखो ये क्या है, what is the wavelength of light, ठीक, emitted when the electron in the hydrogen atom undergoes transition from an energy level with N four to N to N level with N two. तो एन वन क्या हो गया तुम्हारा, एन वन हो गया तुम्हारा टू और एन टू हो गया तुम्हारा फोर, ठीक है। और हमें क्या पता है, हमें रिलेशन पता है, relation wave number, wave number is equal to क्या होता है, आर एच, ठीक है, वन अपॉन एन वन का square minus one upon N two का स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा आर एच, आर एच, ठीक, यहाँ पे क्या हो जाएगा वन अपॉन फोर माइनस, ठीक, वन अपॉन फोर और ये फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटीन, हो जाएगा ये, ऐसा हो जाएगा ना। अब इसका एलसीएम लोगे तो क्या आएगा, 64, इसका एलसीएम कितना आएगा, 64 आएगा। वेव नंबर क्या होता है और हमें रिलेशन पता है वेव नंबर के बीच में, one upon wavelength is equal to, यही होता है वेव नंबर। इसकी वैल्यू कितनी आती है, इसकी वैल्यू आती है 10678, ठीक है, ठीक, राइडबर्ग कांस्टेंट, ठीक है। अब ये क्या होगा, यहाँ से ले लो 64, ये क्या होगा, 16 माइनस 4, तो ये हो जाएगा 12 अपॉन सिक्सटी फोर, ठीक है। तो ये क्या आएगा, 1 upon lambda is equal to one zero six in seven eight into क्या हो जाएगा ये 12 अपॉन सिक्सटी फोर, है ना, 12 अपॉन सिक्सटी फोर। जब इसको सॉल्व करोगे तो लैम्डा की वैल्यू क्या आएगी, लैम्डा इज इक्वल टू ये आएगा 486 नैनोमीटर, समझ गए, ये आएगा। और राइडबर्ग कांस्टेंट क्या होता है, 109618 होता है, ठीक है, 678 होता है। आर एच की वैल्यू क्या होती है, 109678, ऐसे वो 678 से सीधे सीधे वो फ्लो में बोल दिया, ठीक है। चलो आर एच क्या होता है तुम्हारा, 109678, ठीक। तो ये हो गया हमारा वेवलेंथ, और वेवलेंथ और वेव नंबर के बीच में हमें रिलेशन पता है, इसलिए ये निकल आया, ठीक है। और क्या ये तुमको दिया हुआ है ये, ठीक, ये वाला याद रखना फॉर्मूला, ये हर जगह लगता है, ठीक। चलो ठीक, अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 14 कौन सा है हमारा। चलो देखो अब दूसरा कौन सा है हमारा कि how much energy is required to ionize H atom, ठीक, ionize a hydrogen atom if electron occupies fifth energy orbit, ठीक। अब क्या है, फिफ्थ ऑर्बिट को जब वो, अ, क्या करता है, ऑक्यूपाई करता है, ठीक। Compare your answer with ionization enthalpy, ionization enthalpy से हमें क्या करना है, कंपेयर, किससे कंपेयर करना है, जब energy required to remove the electron from N one orbit, N one से, तो हमें एन फाइव और एन वन को क्या करना है, कंपेयर करना है। तो सबसे पहले, सबसे पहले आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है कि ई इज इक्वल टू क्या होता है, minus R H upon N square, ठीक है। तो ये तुम्हें पता होना चाहिए भाई, ठीक। माइनस और माइनस साइन क्यों आता है, ठीक है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट रहता है एटम में, ठीक है, वो जो कि जो प्रेजेंट रहता है वो, ठीक है, जो प्रेजेंट है वो, और जो फ्री स्टेट में है, जो फ्री स्टेट में है, ठीक है, जो फ्री स्टेट में है उसकी एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होती है, और जो वो है जो प्रेजेंट है एटम में, ठीक है, वो उसकी एनर्जी बहुत कम होती है। मतलब फ्री स्टेट मतलब कि वो कहाँ पे है, इन्फिनिटी दूर है, मतलब बहुत दूर है न्यूक्लियस से, बहुत दूर है, इसलिए वो फ्री स्टेट में प्रेजेंट है। समझ गए बात, इसलिए उसके जो साइन है वो नेगेटिव वैल्यू में आता है। समझ गए बात, चलो ठीक है। अब हम निकालते कैसे हैं, हम निकालते हैं ई जो इन्फिनिटी पर है वो, माइनस ई, समझ गए, ये निकलता है तुम्हारा क्या, आयनाइजेशन, ठीक, ई आई ई निकलता है तुम्हारा, आई इज इक्वल टू होता है जो बहुत दूर है इन्फिनिटी पे, जिसको हम जीरो कंसिडर करते हैं, ठीक है, उसकी एनर्जी हम क्या कंसिडर करते हैं, हम जीरो कंसिडर करते हैं, समझ गए। जीरो माइनस ई तुम्हारा जो सेल में प्रेजेंट है, तो अभी किस सेल के निकाल रहे हैं हम, ई फाइव का निकाल रहे हैं, तो चलो रख देते हैं, ठीक है। आर एच की वैल्यू होती है तुम्हारी two point one eight into ten to the power minus eighteen, ठीक है, ये होती है तुम्हारी आर एच की वैल्यू, समझ गए, ये उसकी वैल्यू होती है। लेकिन हम ये वैल्यू रखेंगे नहीं क्योंकि हमें पता है हम कंपेयर करेंगे तो कांस्टेंट से कांस्टेंट हो जाता है कैंसिल, ठीक, तो हम वो नहीं रखेंगे। सुनो, अब ई फाइव की अगर मैं वैल्यू निकालूं तो क्या आएगा, जीरो माइनस, ठीक, जीरो माइनस, और अगर मैं इसकी वैल्यू रख दूं फिर क्या आएगा, ये देखो ये हो जाएगा minus R H upon N square. N की वैल्यू कितनी दी है तुम्हें, फिफ्थ ऑर्बिट पे, फिफ्थ ऑर्बिट पे, तो फाइव का स्क्वायर मतलब कि ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, आई ई फाइव लिख सकता हूँ मैं इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा R H upon twenty five. तो ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। सिमिलरली हम किसका निकालेंगे, हम एन वन का निकालते हैं, ठीक है, जब ऑर्बिट वन पे प्रेजेंट हो तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, ऐसा हो जाएगा E I E one is equal to क्या हो जाएगा, ई इन्फिनिटी माइनस, ये बोल सकते हो E infinity minus E final, समझ गए बात। चलो देखो अब क्या होगा, ई इन्फिनिटी मतलब कि जीरो माइनस ई वन, ठीक है, ई वन हम निकालना है, ठीक, ई इन्फिनिटी मतलब zero minus minus R H फिर से आएगा, एन की वैल्यू इधर पे क्या हो गई अब वन हो गई, ठीक, वन का स्क्वायर वन ही होगा, ठीक है। तो आई ई क्या हो जाएगा, I E one is equal to जाएगा आर एच अपॉन वन, समझ गए बात, आर एच अपॉन वन। तो अब तुम देखो इसको कंपेयर करो, क्या आएगा तुम्हारा, अगर मैं डिवाइड कर दूं इक्वेशन नंबर फर्स्ट को, मतलब इसको इससे डिवाइड कर दूं तो क्या आएगा, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक, equation number first divided by second, तो क्या हो जाएगा तुम्हारा, वो हो जाएगा E I E five upon I E one, ठीक, आई ई वन। अब ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, is equal to R H upon क्या हो जाएगा ये ट्वेंटी फाइव इंटू, ठीक, इंटू क्यों किया, अगर मैं डिवाइड करूंगा तो उसका अपोजिट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा वन अपॉन आर एच, ऐसे ही होगा ना, उसको डिवाइड भी करोगे तब भी वही आएगा। तो आर से आर एच से आर एच कैंसिल, इसलिए आर एच की वैल्यू नहीं रखी थी क्योंकि क्या हो जाता थोड़ा सा तुम फिर वो इसलिए कि इसको सॉल्व करो तो वो सॉल्व करना, ठीक है, सीधे सीधे वैल्यू निकल आएगी इसलिए नहीं रखी। अब सुनो ये क्या हो जाएगा, I E five upon I E one, समझ गए, ठीक। अब इज इक्वल टू क्या होगा, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो क्या होगा कि आई ई वन हो जाएगा कितना, twenty five times I E five के, समझ गए। तो जो इलेक्ट्रॉन, मतलब जो भी, क्या, जो भी इलेक्ट्रॉन फिफ्थ में है, ठीक है, फिफ्थ में है, वो उसका one upon twenty fifth time होगा। मतलब तुम ऐसे भी बोल सकते हो कि जो इलेक्ट्रॉन वन में है, ठीक है, उसकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी ट्वेंटी फिफ्थ टाइम होगी जब वो electron N to the power fifth orbit में होगा। समझ गए ना ये बात, ठीक है। तो ये आ जाएगी तुम्हारी रिलेशन, क्या है, ट्वेंटी फिफ्थ टाइम्स है। तो तुम्हें सिर्फ ये याद रखना है कि फॉर्मूला क्या है, ठीक है, फॉर्मूला क्या है, और आर एच की वैल्यू नहीं भी पुट करोगे तो भी तुम्हारा आ जाएगा, क्योंकि लास्ट में एट लास्ट तुम्हें जब कंपेरिजन जब भी आए ना तो कांस्टेंट की वैल्यू छोड़ दिया करो, छोड़ दोगे तो क्या होगा, कांस्टेंट से कांस्टेंट कैंसिल और बाकी का बचेगा तुम्हारा क्या वैल्यू, ठीक। तो ये हो जाएगा तुम्हारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक। चलो अब दूसरा देखते हैं कौन सा है। देखो अब क्या है कि what is the maximum number of emission lines, ठीक है, when the excited electron of hydrogen atom, ठीक, इन कौन से शेल, कौन से ऑर्बिट में है, ये है सिक्स्थ में, ठीक, drops to the ground state, ठीक, सिक्स से वो किस पे आ रहा है, ग्राउंड स्टेट पे, ठीक, सिक्स से मतलब सिक्स्थ है ये, ग्राउंड स्टेट पे आ रहा है, ग्राउंड स्टेट कहाँ से आ रहा है, वो आ रहा है सिक्स्थ से, सिक्स्थ ऑर्बिट से, ठीक है। तो हमें एक फॉर्मूला पता है, वो क्या होता है, N N minus one upon two, ये हम पढ़ते ही आ रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, हमारे पास ऑर्बिट ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो इसमें क्या पता चलेगा, हमें पता चलेगा कि भाई कितनी एमिशन लाइंस बन रही हैं, ठीक। तो सिक्स अपॉन टू, ठीक है, और फिर सिक्स माइनस वन, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगा सिक्स, पहले ब्रैकेट सॉल्व कर दे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा फिफ्टीन, ये आ जाएगा तुम्हारा फिफ्टीन, ठीक। अब उसके बाद समेशन निकालें अगर हम, ठीक है, समेशन निकालें अगर हम, ठीक है, N two minus N one से, ठीक, N two minus N one से क्या होता है, summation N two minus N one से हमें निकलता है ना, ठीक। समेशन निकालेंगे अगर हम तो क्या आएगा, summation N two minus N one, ठीक है, वो सिक्स्थ से आया है तो कहाँ से आया है, सिक्स्थ से, ठीक है, किधर आया है, वो आया है एन वन पर, ग्राउंड स्टेट पे आया है। ग्राउंड स्टेट क्या होगी उसकी, एन वन स्टेट होगी ना, तो क्या हो जाएगा ये समेशन एन एन टू क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस एन वन कितना है, वन, समझ गए ना, ग्राउंड स्टेट पे पहला ही ऑर्बिट होगा, समझ गए। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा ई, मतलब ई नहीं है ये, ठीक, समेशन है, ये हो जाएगा फाइव, ठीक है। समेशन फाइव को हम कैसे लिख सकते हैं, five plus four plus three plus two plus one, तो ये कितना आएगा तुम्हारा, ये आएगा फिफ्टीन, समझ गए? ये हो जाएगा तुम्हारा कितना फाइव नाइन और ये कितना हो जाएगा तुम्हारा सिक्स, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन। ठीक, तो कितनी लाइंस बन रही हैं? सिक्सटीन। ठीक है, what is the maximum number of emission lines, कितनी बन रही है? फिफ्टीन। समझ गए बात? चलो ये वाला क्वेश्चन हो गया हमारा। ठीक, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी कंप्लीट हो गया हमारा। चलो देखते हैं अब आगे क्या है। अ, तो इसी के साथ हमारा ये वाला क्या वीडियो खत्म हो गया। आने वाली वीडियो में इसके आगे वाले क्वेश्चन देखेंगे। ठीक, तो उम्मीद है आप सब प्रैक्टिस करते रहेंगे, फॉर्मूले आपने लिखे होंगे उम्मीद करता हूँ। ठीक है, चलो मैं हूँ अर्पित फ्रॉम LearnoHub, फ्री है पर बेस्ट है।